नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आखिरकार विपक्षी दलों ने बेंगलोर में जुटकर घोषणा कर दी चक दे इंडिया की। 2024 का चुनावी रोड मैप तैयार कर दिया। उन्होंने घोषणा की INDIA, Indian National Developmental Inclusive Alliance. और इसने जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को परेशान किया वो तो अपने आप में जबरदस्त है। जिस भाषा का इस्तेमाल प्रधानमंत्री जी ने किया इस अलायंस के विरोध में, विपक्षी एकता के विरोध में, वह शायद अब तक के तमाम प्रधानमंत्रियों का सबसे निम्न स्तर होगा। उन्होंने किस तरह की बात की विपक्षी दलों के लिए, उन्होंने किस तरह से इसे भ्रष्टाचार का अखाड़ा बताया, वे भूल गए कि प्रधानमंत्री जी आपने जिस एनडीए की बैठक को आज संबोधित किया, जहां पे तमाम उद्गार आपने व्यक्त किए, वहां पर 38 के करीब दल आए थे। उसमें से अजीत पवार भी थे, उसमें से एकनाथ शिंदे भी थे। ये तमाम लोग वे हैं जो भाजपा की वॉशिंग मशीन में धुलकर बाहर आए हैं, यानी उन पे गंभीर भ्रष्टाचार का आरोप है। एक बात साफ है कि यह गठबंधन साबित कर रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीधे-सीधे चुनौती मिल गई है और यह शायद विपक्षी एकता की पहली जीत है। विपक्ष ने जिस तरह से एक स्वर में आकर कहा कि यह लड़ाई सिर्फ बीजेपी के खिलाफ नहीं है, यह लड़ाई सिर्फ मोदी के खिलाफ नहीं है, यह लड़ाई दरअसल देश को बचाने की है, लोकतंत्र को बचाने की है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी और खास तौर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार पिछले 9 सालों में लोकतंत्र को बुलडोज कर रही है। और इस बात पर जिस तरह की सहमति बनी है, जिस तरह से 11 सदस्यीय टीम बनी है, वह अपने आप में अभूतपूर्व घड़ी है। क्योंकि हमें ये याद रखना चाहिए कि जिस समय यह बैठक हो रही है उस समय तमाम जगहों पर भाजपा की वॉशिंग मशीन हो या फिर ईडी, सीबीआई और तमाम सुरक्षा एजेंसियां, इनकी जो दबिश है, इनके जो निशाना है, वह सीधे-सीधे विपक्ष के उन नेताओं पर है जिन्होंने बिकने पर या पाला बदलने से मना कर दिया है। शायद यही वजह है कि तमाम कोशिशों के बाद भी जब इतनी बड़ी संख्या में लोग जुटे यहां पर, इससे भारतीय जनता पार्टी में बड़े पैमाने पर परेशानी हुई, खलबली मची, जिसकी साफ झलक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाषण में देखी जा सकती है।
करोड़ों के घोटाले में जमानत पर है तो उसे बहुत सम्मान की नजर से देखा जाता है।
अगर पूरा का पूरा परिवार ही जमानत पर है तो उसकी और ज्यादा खातिरदारी होती है। अगर किसी दल का कोई वर्तमान मंत्री भ्रष्टाचार के मामले में जेल जाता है तो उसे एक्स्ट्रा नंबर देकर स्पेशल इनवाइटी बुलाकर बुलाया जाता है। अगर कोई किसी समाज का अपमान करता है, अदालत से सजा पाता है, तो उसकी बड़ी आवाभगत होती है। अगर कोई अदालत से करोड़ों के घोटाले में दोषी पाया गया है तो इस बैठक में शामिल होने की उसकी क्वालिफिकेशन और बढ़ जाती है। बल्कि ये लोग तो उससे मार्गदर्शन मांगते हैं। भ्रष्टाचार को लेकर इनमें बड़ी आत्मीयता है, बड़ा प्रेम है। इसलिए 20 लाख करोड़ रुपए के भ्रष्टाचार की गारंटी देने वाले ये लोग बड़े प्रेम से, बड़ी आत्मीयता से आपस में मिल रहे हैं। इन्हें देखकर मुझे एक कविता की कुछ पंक्तियाँ याद आती हैं। एक कवि महाशय ने अवधी में लिखा था, ये अवधी भाषा में लिखी गई कविता है। गायित कुछ है, हाल कुछ है, लेबिल कुछ है, माल कुछ है।
उन्होंने जिस तरह से एक अवधि कविता का उदाहरण दिया, अब आप देखिए, वो कहते हैं कोई कवि महाशय, उनको याद नहीं कि ये कविता किसकी है। खैर, यह अलग बात कि जो पंक्तियाँ उन्होंने उद्धृत की, जो कोट की, वो कहीं से भी कविता नहीं है। और जिस तरह से उन्होंने विपक्ष को कभी माल में, कभी बोतल में, कभी लेबल में तब्दील किया, वह गंभीर रूप से लोकतांत्रिक संकट को दिखाने वाली बात है कि आप विपक्ष को डीह्यूमनाइज करते हैं, उनके बारे में बहुत ही बिलो द बेल्ट वार करते हैं, क्योंकि यहाँ पर वो पहली बार राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान का भी जिक्र करते हैं। मोहब्बत तो गायब है, लेकिन वो कहते हैं कि कुछ लोग दुकानें खोलते हैं और उन दुकानों पे सिर्फ जातिवाद भेजते हैं, सिर्फ भ्रष्टाचार बेचते हैं। यानी उन्होंने जो पूरा जमावड़ा है विपक्ष का, उसे भ्रष्टाचार और जातिवादी जमावड़े में तब्दील किया। और शायद चोट बिल्कुल निशाने पे लगी है विपक्ष की, जो गठबंधन हुआ है, जिसने ऐलान किया है और आने वाले दिनों में तय हुआ है कि हर सीट पर, हर राज्य पर नियम के हिसाब से गठबंधन काम करेगा। यानी भारतीय जनता पार्टी के लिए निश्चित तौर पर 2024 का चुनाव वैसा नहीं होगा जैसे उसने सोचा है। प्रधानमंत्री को सुनते हुए वाकई मेरा मन कर रहा था कि काश प्रधानमंत्री मणिपुर की इन औरतों के भाषण को, उनके गुस्से को सुन पाते।
ये हाय हाय हो गया बीजेपी सरकार एक वोट भी नहीं लगाएगा अंगूठा काट देगा वोट भी नहीं लगाएगा।
तो राहुल गांधी जी उस दिन आके आप लोग का खबर लिया है राहुल गांधी जी। राहुल गांधी जी जो आए थे तब देखा गया है बहुत पुलिस ने उनको बाधा प्रदान किया है मणिपुर में घुसने नहीं दिया है राहुल गांधी को।
तो वो पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर में हम कोई जवाब नहीं देगा इस बार। मतलब
तो इस बार आप लोग वोट मोदी जी को नहीं दे रहे हैं।
नहीं देगा नहीं देगा ज़िंदगी भर नहीं देगा जनरेशन होने से भी नहीं देगा हम।
अमित शाह जी तो आके गए हैं आप लोग का खबर से बोल के लेकिन अभी भी आप लोग का जो समस्या है वो समाधान नहीं कर पाया केंद्र सरकार।
हाँ ये अमित शाह का भी मतलब मोदी हो या अमित शाह हो हम बीजेपी सरकार से इतना तंग है इतना अफसोस लेके बैठा हुआ है तो बीजेपी सरकार का तो हाई हाई हो गया अभी यहाँ पे इम्फाल में मणिपुर में पूरा बैन हो जाएगा नेक्स्ट से।
देखिए, मणिपुर की औरतें साफ-साफ शब्दों में कह रही हैं प्रधानमंत्री जी कि हम अपना अंगूठा काट देंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन की सरकार है और आपके मुताबिक भ्रष्टाचार मुक्त सरकार है। लेकिन मई से जल रहा है मणिपुर और जुलाई तक आप एक शब्द नहीं कहते मणिपुर के बारे में। सुनिए, ये भी भारत की नागरिक हैं, आपको वोट देती हैं मोदी जी। और शायद जब विपक्ष एकजुट होता है तब आपको डर यही लगता है कि जो स्वर मणिपुर में उठ रहे हैं कहीं वो देश के बाकी कोनों में ना उठने लग जाएँ। क्योंकि आप जिस भ्रष्टाचार की बात कह रहे थे तो मैं सोच रही थी कि आपके सामने, सामने की लाइन पे आपके साथ फोटो भी खिंचवाई है अजीत पवार जी ने, वही महाराष्ट्र वाले, एनसीपी वाले, जिनके बारे में आपने जून में 27-28 जून को आपने भोपाल में कहा था कि उन्होंने करोड़ों का घोटाला किया है, सिंचाई घोटाले की बात आपने की थी। लेकिन जैसे ही वो भाजपा में शामिल हो गए, आपके गठबंधन में आ गए, वो भ्रष्टाचार मुक्त हो गए। मैं सोच रही थी कि जब आप बोल रहे हैं भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार, तो आपके सामने वाली पंक्ति में बैठे अजीत पवार क्या सोच रहे होंगे? क्या वे सोच रहे होंगे कि आपका निशाना उन पर है या उनके जैसे अनगिनत लोगों पर? क्योंकि बहुत लंबी लिस्ट है। अभी आपके दल में ही शामिल हुए राजभर, और हम सब जानते हैं कि राजभर ने एक समय कसम खाई थी कि भगवान भी सामने आ जाएँ तो भी वो भाजपा में नहीं शामिल होंगे। भगवान से बड़ी भाजपा और उससे बड़ा भ्रष्टाचार।
भगवान भी आकर के हम हमारे सामने प्रकट होकर कहें कि चलो भाजपा में, तब भी मैं नहीं जाऊँगा।
हाँ।
एक बात जो बहुत साफ शब्दों में उभर के आई बेंगलुरु से, और कर्नाटक में ये बैठक का होना बहुत अहम है, क्योंकि कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी की नफरती राजनीति को बहुत करारी जमीनी हार मिली थी। तो बेंगलोर से ये सवाल उठना, ये आवाज उठना कि लोकतंत्र को बचाने के लिए तमाम विपक्षी दलों का आना जरूरी है और आकर यह कहना जरूरी है कि दरअसल यह सिर्फ एक शख्स के खिलाफ लड़ाई नहीं है, यह सिर्फ एक पार्टी के खिलाफ लड़ाई नहीं है, दरअसल यह विचारधारा की लड़ाई है, जिसका जिक्र राहुल गांधी ने अपने भाषण में कहा, वो बहुत अहम है।
हमने अपने आप से सवाल पूछा, लड़ाई किसके बीच में है? ये लड़ाई ऑपोजिशन और बीजेपी के बीच में लड़ाई नहीं है। देश की आवाज को दबाया और कुचला जा रहा है। ये देश की आवाज के लिए लड़ाई है और इसीलिए ये नाम चुना गया, Indian National Developmental Inclusive Alliance, मतलब INDIA. लड़ाई एनडीए और INDIA के बीच में है, नरेंद्र मोदी जी और INDIA के बीच में है, उनकी विचारधारा और INDIA के बीच में है। आप जानते हो, जब भी कोई हिंदुस्तान के सामने खड़ा होता है, INDIA के सामने खड़ा होता है, तो जीत किसकी होती है, कहने की ज़रूरत भी नहीं है।
उन्होंने कहा कि यह देश को बचाने और देश को बर्बाद करने के बीच की लड़ाई है और शायद 2024 का जो चुनाव है वो उसी दिशा में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि लोकतंत्र पे तो मोदी जी, आप, आपकी सरकारें बुलडोजर चला ही रहे हैं और शायद यही वजह है कि जब ये विपक्षी आवाजें, लोकतंत्र को बचाने की आवाजें खड़ी हुई हैं, तब आपको कम से कम इसे एड्रेस करना पड़ रहा है। निश्चित तौर पर आपने माना कि विपक्षी दल अभी तक भारतीय राजनीति में है, इसके लिए आपको साधुवाद तो बनता ही है। शुक्रिया।